Hello friends, ten miles peach blossom के पार्ट ट्वेंटी में आपका स्वागत है। सब जानने के बाद बाईचियान एक बार फिर से येहुआ से मिलने जाती है। वो येहुआ से कहती है कि तुम एक हाथ से अपना काम नहीं कर सकते हो तो मैं तुम्हारी हेल्प के लिए आई हूँ। येहुआ कहता है आधी रात को ठीक है आओ, लेकिन बाईचियान फिर वहाँ से जाने लगती है तो येहुआ उसे पीछे से पकड़ लेता है। वो कहता है कि तुम जब चाहे मुझे ऐसे छोड़कर नहीं जा सकती हो। वो उसे साथ में रुकने के लिए कहता है। बाईचियान देखती है कि येहुआ की तबीयत ठीक नहीं है, वो emotional होती है और उसके बाद येहुआ को पकड़ती है। इधर यानजी अपनी पावर का इस्तेमाल करके उस ग्रास से दवा बनाने की कोशिश करती है, लेकिन उसकी हालत खराब हो जाती है क्योंकि वो डीमन ट्राइब से थी। लीजिंग कहता है कि तुम ऐसा मत करो, नहीं तो तुम्हारी जान खतरे में हो जाएगी। ये काम कोई हेवन वाला ही कर सकता है और वो दवा कुल्लून माउंटेन में ही बन सकती है, लेकिन मो युआन का कोई शिष्य हमारी हेल्प नहीं करेंगे। यानजी कहती है कि मैं अपने भतीजे के लिए खुद कुल्लून माउंटेन जाऊंगी। लीजिंग उसे ऐसा करने से मना करता है और कहता है मत भूलो कि फादर और मो युआन में कितनी दुश्मनी है। इधर सूजिन को पता चलता है कि बाईचियान येहुआ के साथ है, उससे ये बर्दाश्त नहीं होता है। वो एक नया प्लान बनाती है। वो सोचती है कि बाईचियान का येहुआ के लिए प्यार ही उसकी कमजोरी होगी, तो वो येहुआ की वाइफ सू के बारे में उसे बताकर उसे येहुआ से अलग करेगी। इधर लेडी चेंग एली के साथ थी। वो डोंग हुआ को बात करते हुए सुनती है और उन्हें लगता है कि डोंग हुआ किसी आपदा का सामना करने वाले हैं। यानजी अपने भाई के बच्चे को लेकर कुल्लून माउंटेन पहुंचती है। वो कहती है कि मुझे जीलान से मिलना है, लेकिन वहां पर मो युआन का शिष्य उन्हें रोकता है और उसे वापस जाने के लिए कहते हैं। तभी वहां पर लीजिंग भी आ जाता है। वो कहता है कि हम तुम्हारी डिवाइन भट्टी का इस्तेमाल करना चाहते हैं दवा बनाने के लिए, लेकिन मो युआन का शिष्य ऐसा करने से मना करता है, उसे वापस जाने के लिए कहता है। लीजिंग और उसमें ऑलमोस्ट फाइट होने जाती है, लेकिन तभी वहां पर जीलान आ जाता है। वो यानजी को देखकर सरप्राइज्ड होता है और उससे कारण पूछता है। यानजी उसे सब कुछ बताती है, जिसके बाद जीलान कुल्लून माउंटेन की भट्टी में अपनी पावर का इस्तेमाल करके वो दवा बनाने जाता है। उसे बहुत ज्यादा गिल्ट भी होता है कि वो अपने नियमों के खिलाफ जाकर मास्टर मो युआन के पीठ पीछे ये काम करने जा रहा है एक डीमन प्रिंसेस के लिए, और इसलिए वो प्रतिज्ञा लेता है कि अपने मास्टर के लौटने के बाद वो सी ऑफ इनोसेंस में चला जाएगा उसे गार्ड करने के लिए, और आज के बाद यानजी से कभी नहीं मिलेगा। वो अपनी तपस्या से मिली पावर का इस्तेमाल करके उस दवा को बनाता है। इधर एली लेडी चेंग के साथ वापस हेवन आता है। वो बाईचियान को देखकर खुश होता है। लेडी चेंग बाईचियान से कहती हैं कि तुम फेंग जियो से कहना कि मैं उससे मिलना चाहती हूँ। ये हुआ उनकी पेंटिंग बनाता है, लेकिन वो सिर्फ बाईचियान और अपने बेटे की ही पेंटिंग बनाता है। बाईचियान शाई होती है और कहती है ये हुआ के अंदर अभी ताकत नहीं है ब्रश को पकड़ने की। एली कहता है क्या आप मुझे या मॉम को नहीं उठा सकते। ये बात सुनते ही ये हुआ बाईचियान को उठाकर वहाँ से ले जाता है। ये हुआ बाईचियान के करीब आता है। बाईचियान एक बार फिर से ये हुआ कि पहली वाइफ सू के बारे में पूछती है। वो कहती है कि मुझे यहाँ अजीब लग रहा है। फिर आगे फाइनली बाईचियान उससे कहती है कि मैं तुमसे मैरिज करना चाहती हूँ। ये सुनकर ये हुआ emotional हो जाता है और उसे फिर से ये कहने के लिए कहता है। बाईचियान भी emotional होती है, वो दोनों किस करते हैं। इधर ली जिंग यांजी से बात करता है और बताता है कि मैं भी यहाँ पर सीन के इंतजार में कभी आया करता था। वो फाइनली अपनी बहन को सच बताता है कि हाई गॉडेस बाईचियान ही सीइन है। यांजी ये सुनकर सरप्राइज्ड होती है और बाईचियान की तारीफ करती है। फिर उनके पास मोयुआन का शिष्य आता है, वो उन्हें दवा और लेटर देता है और कहता है जीलान ने ये तुम्हारे लिए भिजवाया है। साथ ही वो कहता है कि आज के बाद कुनलुन माउंटेन में तुम कभी मत आना। यांजी ये सब सुनकर emotional होती है तो वो उस दवा को बच्चे को खिलाते हैं और बच्चा सच में ठीक हो जाता है। यांजी ये देखकर खुश होती है कि बच्चा जिंदा हो गया। इधर वो शिष्य जीलान के पास जाता है और कहता है मुझे समझ में नहीं आया कि तुमने दवा बनाने के लिए अपनी पूरी जिंदगी की तपस्या और पावर का इस्तेमाल कर दिया। जीलान कहता है कि इस बच्चे को ठीक करने के लिए केवल यांजी की ही पावर काफी नहीं थी। वो शिष्य कहता है कि सही कहा, औरतें बहुत ज्यादा ट्रबल ले आती हैं। जीलान कहता है ऐसा नहीं है, मैंने अपने लिए इनफ पावर सेव रखी है ताकि मैं सी को गार्ड कर सकूं। इधर ये हुआ और बाईचियान एक दूसरे के साथ काफी खुश रहते हैं। तो सूजिन एक और तिगड़म करती है। वो ये हुआ की मॉम के पास जाकर कहती है कि बाईचियान ये हुआ को कुछ खिला पिला रही है। जिसके बाद ये हुआ की मॉम वहाँ जाती हैं। वो ये हुआ को बाईचियान का दिया हुआ चाय पीते हुए देखती हैं तो उस बारे में पूछती हैं और उन्हें पता चलता है कि बाईचियान जेयान की दी हुई दवा ये हुआ को दे रही है उसको ठीक होने के लिए। तो ये हुआ की मॉम को भी पता चलता है कि बाईचियान और ये हुआ मैरिज करने वाले हैं और इसके लिए तैयार हो गए हैं। ये जानकर वो खुश होती हैं और फाइनली मैरिज की तैयारियां शुरू हो जाती हैं। सूजिन से ये सब बर्दाश्त नहीं होता है। ये हुआ की पूरी फैमिली शादी की तैयारियों के बारे में डिस्कस करते हैं। तो फ्रेंड्स ये हुआ ने हेवन के डिवाइन ग्रास और उसके रक्षक बिस्ट को खत्म कर दिया था, इसलिए उसे एक हेवन के ट्रायल से गुजरना होगा जिसके लिए उसे मोर्टल वर्ल्ड में जाना होगा। तो फॉक्स किंगडम में बाईचियान अपने दोनों भाइयों से बताती है कि वो येहुआ से मैरिज करने वाली है। ये सुनकर दोनों खुश होते हैं। बाईचियान के बड़े भाई कहते हैं और तुम्हारे मास्टर मो युआन का क्या? बाईचियान कहती है कि हाँ, जब वो वापस होश में आ जाएंगे तो मैं उन्हें बता दूंगी और आप लोगों ने मेरी शादी येहुआ से तय की है। मेरे मास्टर को तो ये भी नहीं पता कि मैं एक लड़की हूँ। ये बात सुनकर उसके दोनों भाई कहते हैं कि तुम ऐसा कैसे सोच सकती हो, तुम्हें लगता है कि मास्टर मो युआन को जे यान का मैजिक नहीं दिखाई दिया होगा, वो ऑलरेडी जानते होंगे कि तुम एक औरत हो। बाईचियान के बड़े भाई कहते हैं मुझे लगा था कि तुम मास्टर मो युआन से शादी करना चाहती हो। बाईचियान कहती है ये आप कैसा मजाक कर रहे हैं, मास्टर मो युआन मेरे गुरु हैं, वो मेरे पिता के समान हैं, मैं उनके लिए अपनी जान भी दे सकती हूँ, लेकिन मेरे मन में अगर पति के रूप में किसी के लिए प्यार है तो वो येहुआ के लिए है। बाईचियान कहती है कि मैरिज के बाद वो हेवन की प्रिंसेस बन जाएगी तो वो फॉक्स किंगडम की क्वीन कैसे रहेगी। वो सजेस्ट करती है कि फॉक्स किंगडम की क्वीन फेंगजियू को बनना चाहिए। ये सुनकर फेंगजियू सरप्राइज्ड हो जाती है। बाईचियान फेंगजियू को अपने साथ ले जाती है। वो उसे बताती है कि लेडी चेंग तुमसे मिलना चाहती हैं। येहुआ की मॉम सुजिन को बाईचियान और येहुआ की शादी की तैयारियां करने के लिए कहती हैं। वो कहती हैं कि येहुआ को मोर्टल वर्ल्ड में जाना है, इसीलिए वेडिंग की डेट अभी तय नहीं हुई है। बाईचियान हेवन आती है, वो येहुआ और दूसरे गॉड्स से मिलने जाती है। तभी रास्ते में उसे एक बार फिर से सू वाली लाइफ के फ्लैशेस आते हैं। वो परेशान होती है लेकिन उसे कुछ समझ में नहीं आता है। ये हुआ बाईचियान को वहाँ पे इंट्रोड्यूस करता है कि वो हेवन की होने वाली क्राउन प्रिंसेस है। तो आगे ये हुआ बाईचियान को बताता है कि उसे हेवन ट्रायल से गुजरने के लिए मोर्टल वर्ल्ड में जाना होगा। ये सुनकर बाईचियान थोड़ी सी परेशान होती है। ये हुआ बताता है कि वो बस दो महीने के लिए धरती पे जा रहा है। बाईचियान कहती है हाँ, लेकिन ये इंसानी जीवन के लिए तो पूरा जीवन रहेगा। बाईचियान येहुआ से कहती है कि मेरी बात याद रखना कि जब तुम धरती पे जाना वहाँ किसी भी मोर्टल गर्ल से मैरिज मत करना। वैसे भी यहाँ हेवन में हरम में सूजिन ऑलरेडी तुमसे शादी करने के लिए इंतजार कर रही है, तो मोर्टल वर्ल्ड में जाके तुम मुझे धोखा मत देना। येहुआ कहता है अगर ऐसा हुआ तो। बाईचान कहती है तब मैं तुम्हें फॉक्स किंगडम में ले जाकर वहाँ की गुफा में बंद कर दूंगी। इधर फेंग जियो अपने अंकल से बताती है कि उसे हेवन जाना होगा, लेडी चेंग ने उसे मिलने के लिए बुलाया है। ये हुआ मोर्टल वर्ल्ड में जाने के लिए निकलता है। बाईचियान उसे सोल जेड देती है और बाय करती है। इधर वेस्ट सी में जे यान जब बड़े राजकुमार को चेक करते हैं तो वो देखते हैं कि मास्टर मो युआन का सोल वहाँ पर नहीं है। इसका मतलब है कि उनका सोल अपनी बॉडी में वापस लौट गया। मास्टर मो युआन के वापस आने के संकेत में कुल्लुन माउंटेन का बेल बजने लगता है। वो हेवन में भी सुनाई देता है। ये हुआ भी जान जाता है मो युआन वापस लौट आए हैं। वो सोचता है कि बाईचियान तुम मेरा इंतजार करना। इधर बाईचियान को जे यान और उसके भाई बताते हैं कि मास्टर मो युआन वापस लौट आए हैं। बाईचियान ये सुनकर खुश होती है और वो गुफा के पास जाती है जहां उनकी बॉडी थी। वो गुफा के अंदर जाती है तो देखती है उसके मास्टर जाग चुके थे। वो emotional हो जाती है। उसके मास्टर मो युआन भी emotional होकर कहते हैं कि सी इन आओ। तो फ्रेंड्स इसका नेक्स्ट पार्ट देखना मत भूलिएगा।